रात भर पानी में भिगो कर खाएं ये पांच चीजें कभी बुढ़े नहीं होंगे नमबर एक खजूर खजूर को अक्सर दूद में उबाल कर खाया जाता है लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि छुहारे को रात भर पानी में भिगो कर सुभा खाली पेट इसका सेवन करने से सरीर की कई बिमारियों को नियंतरित करने में मदद मिलती है खजूर में कई ऐसे तत तो पाए जाते हैं जो कैंसर जैसी बिमारी के खत्रे को कम करते हैं इसके अलावा हाई ब्लड प्रेसर और हाई बैट कोलेस्ट्रॉल लेबल को कम करने में भी काफी मदद कर सकता है नमबर दो अंजीर पानी में भिगो कर अंजीर का सेवन करना ज्यादा फाइदे मंद हो सकता है इसके सेवन से पाचन किरिया बेहतर होती है और साथ ही कब्ज जैसी समस्या भी नहीं होती पानी में भीगी हुई अंजीर का सेवन हाई बलड प्रेसर और बैट कुलिस्ट्रॉल के मरीजों के लिए भी अच्छा होता है इसके नियमित सेवन से ये रोग नियंत्रण में रहते हैं नमबर तीन किस्मिस या बहुत ही सेहतमन ड्राई फ्रूट है जिसका सेवन करने से सरीर का पाचन तंत्र और रोग परतिरोधक शमता बढ़ती है साथ ही किस्मिस में भरपूर मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है जो ब्लड प्रेसर को कंट्रोल करने में आपकी मदद कर सकता है कुलिस्ट्रॉल, हार्ट और डाइबिटीच के रोगी भी सुबह पानी में भीगो कर किस्मिस खा सकते हैं नमबर चार काजू काजू ना सिर्फ स्वादिष्ट होता है बलकि सेहत के लिए भी उतना ही सेहत मंद होता है इसे राद भर पानी में भीगो कर इसका सेवन करने से और भी कई फायदे मिलते हैं रोजाना इसका सेवन करने से ब्लड सुगर कंट्रोल करने में मदद मिलती है और हार्ट अटेक जैसी बिमारियों का खत्रा भी काफी हद तक कम हो जाता है अगर आप बिमारियों से दूर रहना चाहते हैं तो सुबा खाली पेट राद भर पानी में भीगी हुई बादाम खाना आप के लिए बहुत फाइदे मंद हो सकता है सरीर में खराब कुलिस्ट्रॉल के अस्तर को कम करने के लिए बादाम को पानी में भीगो कर सेवन करना बहुत फाइदे मंद होता है इसके साथ ही इसके नियमित सेवन से डाइबीटीज का खत्रा भी काफी हद तक कम हो जाता है आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और सेर जरूर कीजिए कमेंट करके जरूर बताएं यह वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यबाद